हे फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं Mix Daal, जो कि हम नॉर्मली बाहर से ही खाते हैं ढाबे पे। बिल्कुल उसी तरीके की दाल हम सिंपल तरीके से घर में बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके की और वीडियो आपको रोज़ाना मिलती रहे।
तो आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर हमने डाल दिया है। इन दोनों चीज़ों के साथ ही हमें दाल को अच्छी तरीके से तीन से चार सीटी आने तक उबाल लेना है। इसके साथ एक ज़रूरी चीज़ ये होती है खटाई। इसको बहुत सारे लोग खाना पसंद करते हैं। अगर आप पसंद करते हैं तो ज़रूर डालें। अब हम कुकर को इस तरीके से बंद कर देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम फ्लेम पर ऑन कर देंगे और इसमें हम तीन से चार सीटी आने देंगे। तो ये देखिए, दाल हमारी कम्प्लीटली बनकर तैयार हो गई है, यानी कि पककर तैयार हो गई है। इसको हम साइड में रखते हैं और अब हम दाल का तड़का बना लेते हैं। यहाँ हमने एक कढ़ाई में डाल दिया है दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। इसमें मैं डालूँगी आधा छोटे चम्मच जीरा, आधा छोटे चम्मच इसमें जीरा जाएगा। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं ये दाल आज बना रही हूँ। एक मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। इसके बाद इसमें डालूँगी मैं अदरक और लहसुन का कुटा हुआ मिश्रण, या आप इसको पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं अदरक लहसुन का। एक हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं, तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इन सारी चीज़ों को थोड़ी देर पकने देंगे और जैसे ही ये थोड़ी सी कुक हो जाएंगे हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का कटा हुआ टमाटर और इसको भी हम अच्छी तरीके से मिक्स होने तक पका लेंगे। जब ये सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं उस स्टेज तक हमें इन्हें पकाना है। इसमें हम डालेंगे आधा छोटे चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन चीज़ों के साथ गरम मसाले को भी अच्छी तरीके से भून लेना है। तो ये सारे मसाले अच्छी तरीके से पक गए हैं। अब हम इसमें अपनी दाल को डाल देंगे। तो ये जो दाल हमने बना कर रखी थी इसको हम डाल देंगे इस तड़के में। तो है ना बेहद आसान तरीके से हमारी Mix Daal की recipe, और ये बिल्कुल ढाबे के स्टाइल में ही लगेगी आपको खाने में। बहुत ही कम सामान में ढाबे पे हम बनाते हैं और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो ये देखिए, इस तड़के में सभी दाल को अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। और दाल अभी हमारी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो इसमें मैं एक कप के करीब पानी और ऐड कर दूंगी। तो बहुत ज़्यादा नहीं, बस एक कप पानी डालना है। अगर आपकी दाल में ज़्यादा पानी है तो आप पानी ना डालें, इसे एक मिनट तक ऐसे ही पका लें। तो अभी मैंने एक कप पानी डाला है, इसके लिए इसको हम एक मिनट तक पकाएंगे।
बिल्कुल इसी तरीके से एक मिनट हम पका लेंगे। और यहाँ पर देखिए दाल हमारी कितनी सुंदर लग रही है देखने में। अब इसमें आप कटा हुआ हरा धनिया या पुदीना के पत्ते भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो बस कटा हुआ हरा धनिया इस तरीके से मिला देंगे। और ये देखिए हमारी ढाबे वाले Mix Daal बनकर है बिल्कुल तैयार। बस अब इसे गर्मा गर्म दाल चावल के साथ एंजॉय कीजिए, आपको बेहद पसंद आएंगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके की और भी आसान और इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.